हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। So students, this is my first lecture video on my new channel. ये मेरे नए चैनल पे पहला लेक्चर वीडियो है एंड इस चैनल पर भी आपको कॉमर्स स्ट्रीम के जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं जो मैंने अपने पहले चैनल पर नहीं कवर किए हैं अभी तक, वो सब हम इस पर कवर करेंगे। जैसे अभी जो इनकम टैक्स का जो बचा हुआ पोर्शन है वो हम इस पे कवर करेंगे। उसके बाद इनडायरेक्ट टैक्सेशन, जीएसटी पढ़ाऊंगी, public finance, research methodology, OB, RM और भी बहुत सारे सब्जेक्ट प्लान किए हुए हैं जो हम इस चैनल पे कवर करेंगे। वैसे मेरा प्लान है कि इस चैनल पर, ये जो मेरा दूसरा चैनल है, इस चैनल पे हम कोर्स वाइज सब्जेक्ट कवर करेंगे। कोर्स वाइज इसका मतलब हम पहले फर्स्ट ईयर लेंगे, B.Com एंड BBA का जो फर्स्ट ईयर है वो लेंगे, उसके सब्जेक्ट कवर करेंगे, फिर सेकेंड ईयर, फिर थर्ड ईयर। तो ये मेरी कोशिश होगी कि इस चैनल पे मैं कोर्स वाइज सब्जेक्ट कवर करूं, राइट right? तो बस मैं आपसे यही कहना चाहती हूँ कि जैसा सपोर्ट आपने मेरे पहले चैनल पे बनाया हुआ है वैसा ही सपोर्ट मुझे इस चैनल पे भी दीजिएगा और मैं भी आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लेक्चर वीडियोस लाती रहूंगी। तो चलिए फिर आज का लेक्चर वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। एंड uh, uh, आज जो इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ेंगे इनकम टैक्स। आज इस लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे income tax and this is our eighteenth lecture. ये मेरा अट्ठारहवां लेक्चर वीडियो है on the topic income tax. तो आप सोच रहे होंगे कि वन टू सेवनटीन जो लेक्चर वीडियो है वो कहाँ गए, ठीक है। तो वन टू सेवनटीन वैसे आप समझ गए होंगे, वन टू सेवनटीन जो लेक्चर वीडियोस हैं वो हैं मेरे पहले चैनल accounting masterclass पे, जहां पे मैंने बहुत डिटेल में जो अकाउंटिंग सॉरी ये जो आपका इनकम टैक्स है इसका पहला चैप्टर जिसमें बेसिक इंट्रोडक्शन है इनकम टैक्स का, वो हमने बहुत डिटेल में कवर किया है। एग्रीकल्चर इनकम जो सेकेंड यूनिट है वो हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। एंड आज हम थर्ड यूनिट से यानी पार्ट एटीन से इस अपने दूसरे चैनल पे स्टार्ट करने जा रही हूँ, ठीक है। और मेरी कोशिश रहेगी कि एक महीने में हम ये जो इनकम टैक्स का पूरा सब्जेक्ट है ये इसको फिनिश कर लें, राइट। तो अगर आपको वन टू सेवनटीन लेक्चर्स जो इसके स्टार्टिंग के हैं वो देखने हैं तो आप मेरे पहले channel accounting masterclass refer कर सकते हो, वहां पे आपको वो लेक्चर्स मिल जाएंगे, राइट। एंड आज हम इसके आगे पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे residence and tax liability, right. तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से हम आज का लेक्चर वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि आज के लेक्चर में हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि रेसिडेंस ऑफ एसएससी क्या होता है, ठीक है, and why this is important, ये टॉपिक क्यों इंपॉर्टेंट है, हम क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी रेसिडेंस एंड सिटीजनशिप। काफी स्टूडेंट को लगता है कि रेसिडेंस एंड सिटीजनशिप जो है दोनों सेम कॉन्सेप्ट है, but it is not same, ये सेम नहीं है, ये दोनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट है, ठीक है। एंड टैक्स पर्पज से हम रेसिडेंस देखते हैं किसी भी एसएससी का, उसकी सिटीजनशिप नहीं देखते हैं। खैर इसके बारे में डिटेल में अभी बताऊंगी मैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम देखेंगे different types of resident. Resident जो डिफरेंट टाइप के होते हैं वो देखेंगे, resident, non resident, ordinarily resident, non ordinarily resident, तो ये सब हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपको मैं बताऊंगी कि ये जो डिफरेंट टाइप ऑफ रेसिडेंट होते हैं ये डिसाइड होते हैं on the basis of some condition, ठीक है। तो दो बेसिक कंडीशन होती है, दो बेसिक कंडीशन होती है और दो एडिशनल कंडीशन होती है। तो ये सारी ही कंडीशन हम पढ़ेंगे, ठीक है। डिफरेंट केसेस देखेंगे और जो एसएससी होते हैं वो भी डिफरेंट टाइप के होते हैं। खैर मैं एसएससी बता चुकी हूँ पिछले जो 17 लेक्चर वीडियोस हैं उनमें ये बेसिक टर्म सारे डिस्कस हो चुके हैं। एसएससी कौन है, इंडिविजुअल कौन है, एओपी क्या है, फर्म क्या है, ये सब डिस्कस हुआ है। तो एसएससी कौन होता है? Who is liable to pay tax, ठीक है, जिसको एसेस कर रहे हैं, who is liable to pay tax, उसको एसएससी कहते हैं। तो एसएससी भी डिफरेंट टाइप के होते हैं, तो उसी के बेसिस पे डिफरेंट केसेस बनेंगे। जैसे इंडिविजुअल होते हैं, एचयूएफ है, ठीक है, फर्म है, एओपी है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, ठीक है, कंपनी है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, कंपनी है। तो डिफरेंट केसेस में कैसे residents and non resident find out करते हैं, वो सारे ही डिफरेंट केसेस हम देखेंगे, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक हम आज के लेक्चर वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो इस लेक्चर को जरूर एंड तक देखिएगा और लेक्चर यूजफुल लगे तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। मुझे आप लोग का सपोर्ट चाहिए, तभी मैं जल्द से जल्द इस टॉपिक को कंप्लीट करा पाऊंगी। ओके, तो चलिए फिर आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। Residence of SSC, residence of SSC. तो सबसे पहला सवाल तो ये आता है कि why this is important to know the residence of SSC. ये जो रेसिडेंस ऑफ एसएससी है, एसएससी मतलब तो समझ रहे हैं ना, जिसको एसेस किया जा रहा है, who is liable to pay tax, जिसको टैक्स पे करना है, जिसको एसेस किया जा रहा है, ठीक है, उसका रेसिडेंस जानना क्यों जरूरी है, क्यों ये टॉपिक हम पढ़ रहे हैं। तो बता दूं कि जो टैक्स पेयर होता है, ठीक है, जो एसएससी होता है, उसे पे करना होता है टैक्स अकॉर्डिंग टू हिज या हर residential status. जो टैक्स पेयर है वो टैक्स पे करता है according to his residential status in the previous financial year. जैसे एक होता है असेसमेंट ईयर और एक होता है प्रीवियस ईयर, ये भी मैं पिछले लेक्चर्स में बता चुकी हूँ। असेसमेंट ईयर मतलब जैसे अभी चल रहा है 2022 चल रहा है ना, तो ये असेसमेंट ईयर यानी 2022-23, ठीक है, यानी जिस ईयर में आप एसेस कर रहे हैं, ठीक है, किसकी इनकम को, प्रीवियस ईयर की इनकम को। तो प्रीवियस ईयर क्या हुआ, 2021-22, ठीक है। तो 2021-22 में जो एसएससी था उसका residential status क्या था, उसके बेसिस पे tax payer will pay the tax, उसके बेसिस पे उसकी टैक्स लाइबिलिटी, उसके बेसिस पे उसकी टोटल इनकम कैलकुलेट की जाती है। तो इसलिए it is important to know the residential status of SSC, ठीक है, उसकी टोटल इनकम उसी के बेसिस पे निकलती है।
राइट। तो इसीलिए ये बहुत जरूरी है जानना, to know the residence of SSC, ठीक, इसलिए हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ रेसिडेंस एंड सिटीजनशिप, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। वैसे सबसे पहले तो ये दोनों डिफरेंट कॉन्सेप्ट हैं, ऐसा मत समझिएगा कि दोनों एक ही है, ठीक। सिटीजनशिप मतलब क्या होता है, कोई पर्सन जिस कंट्री में बॉर्न होता है उसे वहां की क्या मिल जाती है, सिटीजनशिप मिल जाती है, ठीक है। जबकि रेसिडेंस अलग चीज होती है, और जो रेसिडेंस मतलब कहाँ रह रहा है, ठीक है। और ये जो टैक्स का, टैक्स के पर्पज से या कह लीजिए जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स है, it has nothing to do with the citizenship. कोई पर्सन को कहीं की भी सिटीजनशिप मिली हुई है, ठीक है, वो कहीं का भी सिटीजन है, इससे उसका टैक्स जो कैलकुलेट किया जाता है, टोटल इनकम कैलकुलेट की जाती है, इससे उसका कोई रिलेशन नहीं है, ठीक। एक पर्सन जो है वो रेसिडेंस जो होता है किसी पर्सन का वो चेंज हो सकता है ईयर टू ईयर, हर साल किसी पर्सन का रेसिडेंस चेंज हो सकता है, लेकिन सिटीजनशिप हर साल नहीं चेंज हो जाती है, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस हो गया। दूसरा क्या है, जो पर्सन है वो एक ही ईयर में, एक ही प्रीवियस ईयर में वो एक से ज्यादा कंट्रीज का रेसिडेंस हो सकता है, ठीक है, लेकिन सिटीजनशिप ऐसे नहीं चेंज होती। सिटीजन मतलब जहां वो बॉर्न हुआ वहां की उसे सिटीजनशिप मिली हुई है, ठीक। इवन ऐसा भी हो सकता है कि कोई इंडियन है, ठीक है, कोई इंडियन है, ठीक है, वो नॉन रेसिडेंट हो, ऐसा भी हो सकता है कि कोई इंडियन है वो नॉन रेसिडेंट है, लेकिन कोई फॉरेनर है, ठीक है, लेकिन कोई फॉरेनर है और वो रेसिडेंट है, ठीक है। तो टैक्स पर्पस के लिए बेसिकली रेसिडेंट है कि नॉन रेसिडेंट है, ठीक है, ऑर्डिनरली रेसिडेंट है, नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट है, ये देखा जाता है, सिटीजनशिप नहीं देखी जाती है, ठीक। यहां तक कॉन्सेप्ट समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं बहुत important topic, different type of resident. Resident कितने टाइप के होते हैं? तो on the basis of residence, ठीक है, on the basis of residence यानी वो पर्सन कहाँ रह रहा है, ठीक है, उसके बेसिस पे एसएससी को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जा सकता है, ठीक। देखिए टाइप्स ऑफ रेसिडेंट, तो रेसिडेंट मोटा मोटा दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं रेसिडेंट और एक होता है नॉन रेसिडेंट। एक होता है रेसिडेंट और एक होता है नॉन रेसिडेंट। और ये रेसिडेंट फर्दर दो कैटेगरी के होते हैं, एक होता है ऑर्डिनरली, ठीक है, एक होता है ऑर्डिनरली और दूसरा होता है नॉन ऑर्डिनरली, ठीक। जो रेजिडेंट होते हैं मोटा मोटा दो कैटेगरी में होते हैं, एक होता है रेसिडेंट और एक होता है नॉन रेसिडेंट। अब ये जो रेसिडेंट होता है ये फर्दर दो कैटेगरी में होता है, एक होता है ऑर्डिनरली रेसिडेंट और एक होता है नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। तो मोटा मोटा यानी तीन कैटेगरी हुई, एक कैटेगरी, दो कैटेगरी और तीन कैटेगरी। तो रेसिडेंट जो होता है, रेसिडेंट उसको उसके रेसिडेंस के बेसिस पे, यानी वो कहाँ रहा उसके बेसिस पे तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला ऑर्डिनरली ऑर्डिनरली रेसिडेंट, दूसरा नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट और तीसरा नॉन रेसिडेंट, ठीक। तो समझ में आ गया, तीन कैटेगरी होती है, राइट। अब एक बात है, हम जानते हैं एसएससी आ, मतलब एसएससी कई हो सकते हैं, जैसे इंडिविजुअल का केस हो सकता है, अभी बताया था ना इंट्रोडक्शन में जब मैं टॉपिक बताई थी, तो एसएससी अलग-अलग डिफरेंट काइंड के एसएससी होते हैं, ठीक है। तो ये जो रूल है, अभी आपको मैं जो कंडीशंस बताऊंगी, बेसिक कंडीशन, एडिशनल कंडीशन बताऊंगी, तो ये जो कंडीशन है ना, इट वेरीज, ठीक है, it varies according to the SSC. SSC किस टाइप का है इसके अकॉर्डिंग द कंडीशन वेरीज, ठीक है। इंडिविजुअल के लिए थोड़ा अलग कंडीशन है, ठीक है, एचयूएफ के लिए थोड़ा वेरी कर जाएगी, कंपनी के लिए, एओपी के लिए, फर्म के लिए, ठीक है, हमें देखना होगा। तो इसलिए एक एक करके हम ये एसएससी डिस्कस करेंगे, ठीक, जिसमें मैं सबसे पहला केस लूंगी इंडिविजुअल का। सबसे पहले हम इंडिविजुअल डिस्कस करेंगे, ठीक, कि इंडिविजुअल के केस में कोई एसएससी जो है वो रेसिडेंट है कि ऑर्डिनरली रेसिडेंट है कि नॉन ऑर्डिनरली है कि नॉन रेसिडेंट है, ठीक है, कौन सा है ये कैसे हम डिसाइड कर लेंगे, ये अब मैं आपको बताने जा रही हूँ, ठीक है। तो पहला केस लेते हैं इंडिविजुअल का। वैसे इंडिविजुअल तो जानते हैं ना, इंडिविजुअल मतलब natural person, human being, that is individual. वो एसएससी जो नेचुरल पर्सन है, ह्यूमन बीइंग है, दैट इज इंडिविजुअल, ठीक। तो अब ये जो इंडिविजुअल है ये रेसिडेंट है कि नहीं है, ठीक है, रेसिडेंट है कि नहीं है, इसके लिए देयर आर बेसिक कंडीशन. ये दो बेसिक कंडीशन दी गई है। ये देखिए मैंने लिखा है यहाँ पे, the individual is said to be resident in India. कोई भी इंडिविजुअल इंडिया का रेसिडेंट है प्रीवियस ईयर में। अच्छा एक बात और है, ये जो सारी चीजें देखी जाती है ना, ये प्रीवियस ईयर की देखी जाती है। एक है असेसमेंट ईयर, एक है प्रीवियस ईयर। देखिए असेसमेंट ईयर में तो आप एसेस करते हैं किसको, इनकम पिछले साल की, पिछले फाइनेंशियल ईयर, प्रीवियस ईयर की जो इनकम है। तो पिछले फाइनेंशियल ईयर की अगर इनकम देखेंगे तो पिछले फाइनेंशियल ईयर में उसका residential status भी तो देखेंगे कि वो इंडिया में था कि बाहर था, ठीक। तो ये चीजें जो है पिछले साल की देखी जाती है। तो individual is said to be resident in India, individual जो है उसको रेसिडेंट कहेंगे इंडिया का इन एनी प्रीवियस ईयर, अगर वो सेटिस्फाई करे any one of the following basic condition. तो अभी मैं आपको दो बेसिक कंडीशन बताने जा रही हूँ, ठीक है। इन दोनों कंडीशन में से कोई भी एक कंडीशन, एक खास बात है यहाँ पे और है, ठीक है, बेसिक कंडीशन में फर्स्ट बेसिक कंडीशन या सेकंड बेसिक कंडीशन, दोनों में से कोई भी एक अगर वो फुलफिल करता है तो यानी वो जो इंडिविजुअल है वो क्या है, वो रेसिडेंट है, ठीक, वो क्या है, वो रेसिडेंट है, राइट। बेसिक कंडीशन है, उन दोनों में से कोई एक भी फुलफिल करता है। तो अब चलिए पहली बेसिक कंडीशन देखते हैं। पहली बेसिक कंडीशन क्या है कि he has been in India in the previous year for the period of 182 days और मोर। यानी पहली कंडीशन क्या है कि वो जो इंडिविजुअल है वो प्रीवियस ईयर में कितना रहा हो इंडिया में, 182 डेज या उससे ज्यादा रहा हो, ठीक है, ये पहली कंडीशन है। तो उसको क्या कहेंगे, रेसिडेंट कहेंगे, ठीक। दूसरी कंडीशन, ये तो चलिए पहली कंडीशन हो गई, ठीक। दूसरी कंडीशन क्या है कि he has been in India for at least 365 days during the 4 year preceding the previous year and is in India for at least 60 days during the previous year. ठीक है, इसका मतलब क्या है, दूसरी कंडीशन है कि वो जो रेसिडेंट है, रेसिडेंट नहीं, वो इंडिविजुअल जो है वो पिछले साल प्रीवियस ईयर में वो 60 डेज इंडिया में रहा हो, ठीक है, एटलीस्ट 60 डेज, और उसके बाद प्रीवियस ईयर के बाद जो 4 इयर्स हैं उसमें वो टोटल 365 या उससे ज्यादा दिन रहा हो। ठीक, ये बात समझ में आई। देखिए ये हुआ असेसमेंट ईयर यानी 2022-23, ठीक है, फिर उसके बाद आया प्रीवियस ईयर यानी 2021-22, ठीक, उसके बाद पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल और ये हुआ चौथा साल। ठीक है, तो दूसरी कंडीशन क्या कह रहा है कि प्रीवियस ईयर में 60 डेज और उसके बाद के जो 4 साल है उसमें कितना हो, 365 डेज, एटलीस्ट 365 डेज, यानी कम से कम 365 डेज अगर वो रहा है तो वो क्या है, वो रेसिडेंट है इंडिया का। ठीक, तो ये दो कंडीशन होती है। ठीक है, समझ में आ गया। इन दोनों कंडीशन में कोई भी एक फुलफिल हो जाए, ठीक है, पहली कंडीशन क्या थी, 182 डेज प्रीवियस ईयर में 182 प्लस डेज, और दूसरी कंडीशन क्या थी, दूसरी कंडीशन थी कि 60 डेज प्रीवियस ईयर में, ठीक है, एंड, uh, कितना one three sixty five plus days 4 year में, प्रीवियस ईयर के बाद के 4 साल। ठीक है, अगर इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल होती है यानी वो जो इंडिविजुअल है वो क्या है, रेसिडेंट है। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए अब कुछ एक्सेप्शन भी हैं। अच्छा, ये सब जो है ना सेक्शन 6 में दिया गया है, इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 6 में ये सारी चीजें दी गई हैं रेसिडेंट से रिलेटेड। ठीक, वैसे आपको सेक्शन बुक में ही मिल जाएँगे। चलिए अब इसमें कुछ एक्सेप्शन भी है, 3 एक्सेप्शन है, वो जरूरी है इसलिए यहाँ इंक्लूड किया है। Exception to the rule of 60 days stay, stay in India. ये जो 60 दिन वाला रूल था ना पिछले में, सेकंड कंडीशन थी ना 60 दिन हो प्रीवियस ईयर में, तो इसमें कुछ एक्सेप्शन भी है, 3 इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन है, वो भी आपको पता होने चाहिए। पहला एक्सेप्शन क्या है कि अगर सपोज करिए जो इंडिविजुअल है, ठीक है, जो इंडिया का सिटीजन है, सपोज करिए वो इंडिया छोड़ के जा रहा है, he is leaving India in any previous year, किसी पिछले साल वो इंडिया छोड़ के जा रहा है for the purpose of employment, employment के पर्पज से, भले ही जॉब हो, सर्विस हो, बिजनेस हो या बिजनेस हो या कोई प्रोफेशन हो, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट के पर्पज से अगर छोड़ के जा रहा है तो उस केस में 60 डेज नहीं देखे जाते, उस केस में एटलीस्ट 182 डे होने चाहिए ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। ठीक, समझ में आया? ये जो 60 डे वाला क्लॉज अभी पिछले स्लाइड पे हमने देखा था, इसमें 3 एक्सेप्शन है। पहला एक्सेप्शन कि इंडिविजुअल जो इंडियन सिटीजन है वो अगर इंडिया छोड़ के जा रहा है, एम्प्लॉयमेंट के पर्पज से इंडिया छोड़ के जा रहा है, तो वहां पे 60 डेज नहीं देखते, वहां पे 182 डेज देखते हैं, एटलीस्ट 182 डे प्रीवियस ईयर में रहा हो। ठीक, दूसरा क्या एक्सेप्शन है कि अगर जो पर्सन है, जो इंडिविजुअल है, ठीक है, अगर वो मेंबर है क्रू का ऑफ इंडियन शिप, कोई इंडियन शिप है उसके क्रू का मेंबर है, ठीक है, तो भी तो वो इंडिया में बहुत कम रहता होगा, तो वहां पे भी 60 डेज नहीं देखे जाते, वहां पे 182 डेज, एटलीस्ट 182 डेज देखे जाते हैं प्रीवियस ईयर में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इनकी जॉब ही ऐसी है, क्रू मेंबर है तो इंडिया में बहुत कम आता होगा, इस शिप पे ये दिखता रहता होगा, तो वहां पे 182 डेज देखे जाते हैं। तीसरा एक्सेप्शन क्या है? तीसरा एक्सेप्शन है कि अगर कोई, if any citizen of India और a foreign national of Indian origin, ठीक है, अगर सपोज करिए कोई इंडियन सिटीजन है, ठीक है, या सपोज करिए कोई फॉरेन नेशनल भी है लेकिन वो इंडियन ओरिजिन का है, ठीक है, इंडियन ओरिजिन का है लेकिन वो बाहर रहता है, who is living outside India, और वो इंडिया आता है फॉर अ विजिट, किसी भी विजिट के लिए, चाहे कोई फैमिली फंक्शन अटेंड करने के पर्पज से या किसी भी पर्पज से, अगर वो इंडिया विजिट करता है प्रीवियस ईयर में, ठीक है, इंडियन ओरिजिन है पर वो रहता बाहर है, ठीक है, चाहे वो सिटीजन ऑफ इंडिया हो चाहे फॉरेन नेशनल का हो, बट इंडियन ओरिजिन है और रहता बाहर है, तो और वो अगर पिछले प्रीवियस ईयर में अगर इंडिया विजिट किया है तो उस केस में भी 60 डेज वाला क्लॉज नहीं होता है। उस केस में क्या होता है, एटलीस्ट 120 डेज। पर इसमें थोड़ा सा एक चीज है ऐड इसमें कर रही हूँ कि इसमें क्या है, टोटल इनकम देखी जाती है। अगर उसकी टोटल इनकम 15 लाख से ऊपर है तो 120 दिन का क्लॉज लगता है, और अगर 15 लाख से कम है तो 182 डेज का क्लॉज लगता है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। यहाँ पे 60 डेज नहीं देखे जाते, ठीक। तो ये थोड़ा सा तीन एक्सेप्शन है जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अच्छा, ये इंडियन ओरिजिन का मतलब तो आप समझ रहे हैं ना, इंडियन ओरिजिन, इंडियन ओरिजिन मतलब वो पर्सन इंडियन ओरिजिन, ठीक है। इंडियन ओरिजिन मतलब क्या होता है? इंडियन ओरिजिन मतलब वो पर्सन या उसके पेरेंट्स या उसके ग्रैंड पेरेंट्स इंडिया में अगर बॉर्न हुए हैं, ठीक है, तो उसको कहा जाएगा इंडियन ओरिजिन, ठीक। अच्छा, जैसे मुझे आजकल न्यूज में बहुत है, मुझे दो क्वेश्चन याद आ रहे हैं आपके लिए। आज का क्विज है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रही हूँ, यही इंडियन ओरिजिन से मुझे याद आया। आजकल एक्चुअली न्यूज में इस समय चल रहा है नवंबर 2022, मैं इसलिए बता दे रही हूँ क्योंकि काफी बच्चे वीडियो में ही बाद में देखेंगे। इस समय चल रहा है नवंबर 2022, ठीक है, और इंडियन ओरिजिन से रिलेटेड मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछना चाह रही हूँ, ठीक है। आपको बताना है name of the UK prime minister, name the UK's prime minister, UK के प्राइम मिनिस्टर का आपको नाम बताना है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन क्या है कि आपको यूएस के वाइस प्रेसिडेंट का नाम बताना है, यूएस के वाइस प्रेसिडेंट का नाम। और ये दोनों मैं आपसे इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि ये जो दोनों पर्सन है ये इंडियन ओरिजिन के हैं और ये बहुत प्राउड की बात है हमारे लिए। ये दोनों ही पर्सन इंडियन ओरिजिन के हैं और अभी न्यूज में छाए हुए हैं, ठीक है। ये जो वाइस प्रेसिडेंट है यूएस की, ये तो मतलब पहले से हैं, ठीक है, लेकिन अभी क्योंकि दिवाली गुजरा और कुछ मतलब ऐसा हुआ था तो ये भी न्यूज में थी, और अभी तो ये न्यूली इलेक्ट हुए हैं प्राइम मिनिस्टर यूके के, तो ये भी न्यूज में है और दोनों ही पर्सन इंडियन ओरिजिन के हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, सर्च करिए, गूगल पे सर्च करिए, जहां सर्च करना है सर्च करिए, या अगर आप न्यूज देखते होंगे तो आपको पहले से पता होगा, ठीक है। तो आप मुझे ये दोनों नाम बताइए कमेंट सेक्शन में, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक टर्म आता है कि डीम टू बी रेसिडेंट, ठीक है। रेसिडेंट कब होंगे, तो उसके लिए दो बेसिक कंडीशन है। रेसिडेंट के लिए तो समझ में आ गया ना, इंडिविजुअल रेसिडेंट है तो उसके लिए दो बेसिक कंडीशन है, अगर इनमें से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल होती है तो वो रेसिडेंट है, ठीक। अब एक टर्म आता है deemed to be resident. Deemed मतलब माना जाएगा, ठीक है, will be consider, ठीक है। डीम्ड मतलब क्या है, will be consider, यानी इंडिविजुअल जो है उसको कंसीडर किया जाएगा एज अ रेसिडेंट अगर अगर हु इज नॉट लिएबल, अगर वो इंडियन सिटीजन है, सबसे पहले तो अगर वो इंडियन सिटीजन है and he is not liable to pay tax in any other country. अगर कोई इंडियन सिटीजन अगर किसी भी दूसरी कंट्री में टैक्स पे करने के लिए लिएबल नहीं है because of any reason, because of territory reason और डोमिसाइल रीजन या रेसिडेंस रीजन या किसी भी दूसरे रीजन के कारण अगर वो किसी दूसरी कंट्री में टैक्स पे करने के लिए लिएबल नहीं है, तब उसको कंसीडर किया जाएगा कि he is deemed to be resident in India, वो इंडिया का रेसिडेंट कंसीडर किया जाएगा, ठीक। अब ये जो कंडीशन है ये अप्लाई तभी होती है only if the total income exceed 15 lakh. अगर उस इंडिविजुअल की जो टोटल इनकम है अगर 15 लाख के ऊपर है तभी ये कंडीशन अप्लाई होती है। तो ये एक डीम टू बी रेजिडेंट का कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं अपने चैनल के बारे में, मेरा जो पहला चैनल है accounting masterclass, उसके बारे में भी थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि ये सारे जो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट हैं ये मैं अपने चैनल accountingmasterclass पे कवर कर चुकी हूँ। वैसे जो पुराने बच्चे हैं उन सबको पता है, बट जो नए बच्चे हैं उन्हें मैं बताना चाहती हूँ कि ये सारे सब्जेक्ट हैं जो मैं accountingmasterclass, जो मेरा पहला चैनल है, उस पर कवर कर चुकी हूँ। सबकी मैंने सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, बट ये अभी तक है नवंबर 2022 तक। अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद देख रहे हैं तो उस चैनल पे मैं और भी कई नई सब्जेक्ट कवर कर चुकी होंगी, ठीक है। तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइएगा। मेरे जो दोनों चैनल हैं उन्हें सब्सक्राइब करके रखिएगा। दोनों चैनल पे पैरेलल मैं डिफरेंट सब्जेक्ट कवर करती जाऊंगी अब, ठीक है। तो चैनल दोनों ही मेरे सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर लेक्चर यूजफुल लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे मोटिवेट करते रहा करिए, मुझे फीडबैक देते रहा करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर इनको शेयर करिएगा। और मेरे चैनल पे जितने भी नोट्स हैं, अगर आपको वो पीडीएफ फॉर्म में चाहिए, सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में चाहिए, then you can download my application. आप मेरी एप्लीकेशन Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ, देखिए रेसिडेंट तो हमें समझ में आ गया, ठीक है। अब हम बात करेंगे ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। देखिए रेसिडेंट के लिए चाहिए बेसिक कंडीशन, ठीक है। रेसिडेंट के लिए हम देखते हैं बेसिक कंडीशन, और बेसिक कंडीशन में पहली फुलफिल हो या दूसरी फुलफिल हो, काम हो जाएगा। अब रेसिडेंट तो समझ में आ गया। अब हम बात करेंगे ऑर्डिनरली रेसिडेंट की। तो ऑर्डिनरली रेसिडेंट के लिए there is an additional condition. Ordinarily resident के लिए लगती है एडिशनल कंडीशन, ठीक है।
कोई भी इंडिविजुअल ऑर्डिनरली रेसिडेंट हो उसके लिए उसे सेटिस्फाई करनी होगी दोनों कंडीशन। अभी जो है मैं एडिशनल कंडीशन बताने जा रही हूँ, इसमें दोनों condition, he has to satisfy both the condition, ठीक है। बेसिक कंडीशन में कोई एक करनी थी, लेकिन ये एडिशनल कंडीशन है, यहाँ पे सेटिस्फाई करनी है दोनों कंडीशन, तब वो बनेगा ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। पहली कंडीशन, पहली कंडीशन क्या है कि he has been resident in India in at least 2 out of 10 previous year preceding the relevant previous year, ठीक। ये बात समझ में आई? ये देखिए, जैसे ये हुआ असेसमेंट ईयर, ये हुआ प्रीवियस ईयर, और उसके बाद के 10 साल, ठीक है, ये काउंट कर लीजिएगा जितने 10 साल, ठीक है, ये हुआ असेसमेंट ईयर यानी ये फाइनेंशियल ईयर, प्रीवियस ईयर हुआ, उसके बाद 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक, उसके बाद पिछले 10 प्रीवियस ईयर में वो 2 साल रेसिडेंट रहा हो, ठीक है, कोई भी 2 साल, कोई भी 2 साल वो रेसिडेंट रहा हो, ये पहली कंडीशन है। देखिए यही लिखा है, he has been resident in India, वो रेसिडेंट रहा हो इंडिया में in at least 2 out of 10 previous year, 2 साल आउट ऑफ 10 यानी प्रीवियस ईयर के बाद के जो 10 साल है उसमें से कोई भी 2 साल वो रेसिडेंट रहा हो, ये पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है कि he has been in India, वो इंडिया में रहा हो for at least 730 days in all during the 7 previous year preceding the relevant previous year, यानी असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर को छोड़ के उसके बाद जो 7 ईयर्स हैं, एक मिनट में पेन का कलर चेंज कर लेती हूँ, उसके बाद जो 7 ईयर है, ठीक है, प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर को छोड़ के उसके बाद जो 7 ईयर्स हैं, यहाँ तक है 7 ईयर, ठीक, उसके बाद अरे काउंटिंग गलत कर दी, 6 ये होगा ना 7, हम उसके बाद के जो 7 ईयर हैं, इन 7 ईयर में 730 दिन, एटलीस्ट 730 दिन वो इंडिया में हो, ठीक है, तो ये होती है एडिशनल कंडीशन। ये बात समझ में आई? एडिशनल कंडीशन में मतलब असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर उसको छोड़, मतलब प्रीवियस ईयर के बाद के जो 7 ईयर हैं, प्रीवियस ईयर के बाद के जो 7 ईयर हैं, इन 7 ईयर में एटलीस्ट 730 डेज वो इंडिया में रहा हो, ठीक, एक कंडीशन ये है। और दूसरी कंडीशन क्या है कि प्रीवियस ईयर के बाद जो है, जो 10 ईयर्स हैं, 2 आउट ऑफ 10, 2 साल वो रेसिडेंट रहा हो, ठीक है, ये है पहली कंडीशन और ये है दूसरी कंडीशन, और दोनों सेटिस्फाई होगी, दोनों सेटिस्फाई होगी तब वो बनेगा ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक, ये बात समझ में आ गई। बेसिक कंडीशन में से कोई एक, बेसिक कंडीशन में से कोई एक, 1/2, लेकिन जो एडिशनल कंडीशन अभी मैंने बताई है उसमें क्या चाहिए, दोनों फुलफिल होनी चाहिए, पहली और दूसरी दोनों फुलफिल होगी, then he will be ordinarily resident, right. अच्छा एक चीज और है, ये इंडिया में जो स्टे की बात हो रही है कि इंडिया में इतने दिन का स्टे होना चाहिए, तो एक चीज ये क्लियर कर लीजिए कि ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि इंडिया में एक ही जगह पे ठीक है, it could be anywhere in India, India में किसी भी जगह पे उसका स्टे हो, और कोई जरूरी नहीं है कि एट ए स्ट्रेच, यानी एक स्ट्रेच में उसको 730 डेज रहना है, ठीक है, वो ब्रेक कर करके भी होगा, ठीक है। जैसे पिछला जो बेसिक कंडीशन थी उसमें 182 डे थे ना, तो 182 कोई जरूरी नहीं है कि वो स्ट्रेच में एक साथ 182 डे हो, इसमें बीच में गैप हो सकता है, ठीक, तो ये भी ध्यान रखना है। तो दो बेसिक कंडीशन हो गई, दो एडिशनल कंडीशन हो गई, यहाँ तक समझ में आ गया। तो हमने रेसिडेंट देख लिया, ठीक है, अब रेसिडेंट में हमने ऑर्डिनरली रेसिडेंट देख लिया। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक। उससे पहले मैं करूंगी अपनी पेन का colour change, wait wait wait, हम्म, हाँ, अब हम देखते हैं नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट। तो नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट, अब मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि अगर कोई इंडिविजुअल है, ठीक है, वो बेसिक कंडीशन दोनों में से कोई एक बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई करता है, first and second basic condition में से कोई एक बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई करता है, लेकिन अगर वो एडिशनल कंडीशन नहीं सेटिस्फाई करता है, अगर वो एडिशनल कंडीशन, एडिशनल कंडीशन यानी पिछले स्लाइड पे जो दी थी, ठीक है, 2 आउट ऑफ 10 ईयर वाली और 730 डेज वाली जो एडिशनल कंडीशन है, 730 डेज इन 7 ईयर, ठीक है, ये जो दो एडिशनल कंडीशन है ये अगर नहीं सेटिस्फाई करता है तो वो क्या होगा, नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट, ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। अच्छा एक बात, ये जो ऑर्डिनरली है कि नॉट ऑर्डिनरली है कि नॉन रेसिडेंट है, ये पता है क्यों जरूरी है? क्योंकि जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स है ना, दैट इज डिफरेंट। जो टैक्स लाइबिलिटी बनती है ना वो अलग-अलग बनती है। ऑर्डिनरली रेसिडेंट पे अलग है, नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट पे अलग है, और नॉट ऑर्डिनरली पे पता है कम है। जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स है this is lesser in case of not ordinarily resident as compare to the ordinarily resident. यहाँ लिख दे रही हूँ, नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट पे जो टैक्स लाइबिलिटी बनती है, इंसिडेंस ऑफ टैक्स है, this is less as compare to, obviously less होगा as compare to ordinarily resident पे, ठीक है। तो इसीलिए इनमें बाइफर्केशन करना, इन्हें समझना कि जो इंडिविजुअल है वो किस कैटेगरी का है, ये बहुत जरूरी है, ठीक। अब जरा आगे देखते हैं, इंडिविजुअल अब नॉन रेसिडेंट कब होगा? तो अब ये तो आप समझ गए होंगे, अगर बेसिक कंडीशन नहीं फुलफिल हो रही है, बेसिक कंडीशन बताई थी ना first and second basic condition, तो अगर कोई इंडिविजुअल जो बेसिक कंडीशन है फर्स्ट एंड सेकंड वो नहीं फुलफिल कर रहा है, ठीक है, और अगर बेसिक कंडीशन नहीं फुलफिल हुई तो एडिशनल कंडीशन की तो बात ही नहीं आती है। तो बेसिक कंडीशन नहीं अगर फुलफिल की तो वो किस कैटेगरी में आएगा, नॉन रेसिडेंट, ठीक। यहाँ तक समझ में आ गया अच्छे से। अब जरा मैंने एक टेबल बनाई है, उसको जरा देख लेते हैं। देखिए मैंने आपको बेसिक कंडीशन बताई फर्स्ट एंड सेकंड, इन दोनों में से कोई एक फुलफिल होनी है। फिर एडिशनल कंडीशन बताई जिसमें दोनों फुलफिल होनी है, ठीक।
तो सपोज करिए कोई इंडिविजुअल है, उसने बेसिक कंडीशन दोनों फुलफिल कर दी, एडिशनल कंडीशन भी दोनों फुलफिल कर दी, तो वो किस कैटेगरी में जाएगा? वो जाएगा ऑर्डिनरली रेसिडेंट। ठीक, याद है ना कै-, कैसे रेसिडेंट को डिवाइड करते थे? एक होता है रेसिडेंट और एक होता है नॉन रेसिडेंट। फिर रेसिडेंट दो कैटेगरी में, ऑर्डिनरली रेसिडेंट और नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट। ठीक, तो बेसिकली तीन कैटेगरी, एक दो और ये तीन कैटेगरी। ठीक, अब जरा दूसरा केस देखते हैं। दूसरा केस क्या है कि कोई इंडिविजुअल है, उसने एक कंडीशन तो फुलफिल की, दूसरी नहीं किया। ठीक है, दो कंडीशन है ना, एक कंडीशन फुलफिल की दूसरी नहीं किया, तो वो क्या होगा? वो रेसिडेंट तो होगा, ठीक है, क्योंकि और है इन दोनों में, कोई एक भी फुलफिल कर लिया तो रेसिडेंट है, और इसके बाद एडिशनल इसने दोनों फुलफिल की तो क्या हुआ? ऑर्डिनरली रेसिडेंट। ठीक, तीसरा केस देखते हैं। अगर कोई इंडिविजुअल है, उसने बेसिक कंडीशन दोनों फुलफिल की यानी रेसिडेंट है, बट एडिशनल कंडीशन दोनों नहीं फुलफिल की यानी नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट है। ठीक, अगला है कोई इंडिविजुअल है, उसने एक कंडीशन फुलफिल की बेसिक, दूसरी नहीं की, तो यानी रेसिडेंट है। अब उसके बाद उसने एडिशनल कंडीशन एक फुलफिल की, एक नहीं की, तो क्या होगा? वो नॉट ऑर्डिनरली होगा। क्यों? क्योंकि इसमें एंड लगा हुआ है, दोनों कंडीशन करनी है, दोनों फुलफिल की तभी आप ऑर्डिनरली होंगे, ठीक है, वरना आप नॉट ऑर्डिनरली हैं। अब उसके बाद एक इंडिविजुअल है जिसने बेसिक कंडीशन ही नहीं फुलफिल की, तो बेसिक कंडीशन ही नहीं फुलफिल की तो किस कैटेगरी में जाएगा? नॉन रेसिडेंट में, नॉन रेसिडेंट। और बेसिक नहीं की तो फिर एडिशनल की तो बात ही नहीं आती, नॉट एप्लीकेबल है, तो ये आ गया नॉट रेसिडेंट पे। ठीक, अब आप, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये अच्छे से अब इंडिविजुअल का केस आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज मैं केवल इंडिविजुअल का ही केस इस लेक्चर में डिस्कस कर रही हूँ, ये लेक्चर ऑलरेडी काफी लेंदी हो गया है। अब मैं अगले लेक्चर में एच यू एफ का केस, फर्म का केस, कंपनी का केस, ए ओ पी का केस जो है वो हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तब तक ये जो मैंने पढ़ा है इसको पढ़ के रखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। गॉड ब्लेस यू, मिलते हैं अगले लेक्चर वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा।